हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik स्वागत करता हूं आपका cuet wallah में। और दोस्तों आज की क्लास में आपके मनपसंद कॉलेज और मनपसंद कोर्स में एडमिशन लेने की राह को आसान बनाते हुए मैक्रो इकोनॉमिक्स से मनी एंड बैंकिंग वाले चैप्टर के टॉप 20 एमसीक्यू आपसे डिस्कस करने वाला हूं। यानी ये हाई लेवल के एमसीक्यू हैं, जिन एमसीक्यूज को कर लोगे तो आपका कॉन्फिडेंस रेज हो जाएगा। cuet की तैयारी में भी और बोर्ड की तैयारी दोनों में हेल्पफुल है बाबू, ये समझ रहे हो। अगर आप चाहते हो कि किसी और चैप्टर के आपको एमसीक्यू कराऊं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। आपकी कोई भी दिक्कत, डाउट, परेशानी हो कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं पढ़ूंगा उस टॉपिक से रिलेटेड, आपके लिए वीडियो बनाऊंगा और आपकी समस्या का समाधान भी करूंगा। अगर आपकी कोई दूसरी समस्या भी है सब्जेक्ट रिलेटेड या cuet रिलेटेड तो मुझे बताओ, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मनी एंड बैंकिंग वाला जो चैप्टर है उसके अंदर आपको ये मेजर टॉपिक्स छोड़ने ही नहीं है। बेसिकली मनी क्या होती है, मनी के फंक्शंस क्या होते हैं, कुछ टाइप्स ऑफ मनी है वो भी यहां पर ध्यान रखनी है, ठीक है। <clears throat> अगला सेंट्रल बैंक, कॉमर्शियल बैंक, और कॉमर्शियल बैंक का एक स्पेशल काम क्रेडिट क्रिएशन, जिसको हम मनी क्रिएशन भी बोल रहे हैं, डिपॉजिट क्रिएशन भी बोल रहे हैं, ये सब कुछ, ठीक है। एक मोटे मोटे हिंट के तौर पे आपको बताऊं, देखो जी, मनी में जब आप फंक्शंस पढ़ते हो ना तो मनी के फंक्शंस की लिस्ट मत तैयार करो। मनी के फंक्शंस को दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, एक होते हैं प्राइमरी फंक्शन और दूसरे होते हैं सेकेंडरी फंक्शन। अब ये फंक्शन जब तुम याद कर लोगे ना तो यहां से बार्टर सिस्टम की लिमिटेशंस कवर हो जाती हैं, यानी बार्टर सिस्टम की लिमिटेशंस को दूर करने के लिए ये फंक्शंस काम आते हैं, ठीक है। इस फंक्शंस की लिस्ट में प्राइमरी फंक्शन पहले वाला आपके पास है मीडियम ऑफ एक्सचेंज। ये देखते रहना, यहां से एक ट्रिक आपको बताऊंगा जो आपके काम आएगी। मीडियम ऑफ एक्सचेंज यानी मनी मीडियम ऑफ एक्सचेंज है, मनी की हेल्प से कोई भी ट्रांजैक्शन आसान हो जाता है, हम खरीद फरोख्त आसानी से कर सकते हैं क्योंकि पैसा बीच में आता है। दूसरा मेजर ऑफ वैल्यू, ये होगा जी दो प्राइमरी फंक्शन। मनी के तीन सेकेंडरी फंक्शन है, तो यहां से मैं तीन से स्टार्ट करता हूं, दो तो वो हो गए ना, तीसरा हो जाएगा स्टोर ऑफ वैल्यू। मनी की वैल्यू को स्टोर करना आसान है as compare to goods and services. और फिर है standard of deferred payment. Standard of deferred payment, deferred का मतलब होता है रुकी हुई चीजें, जैसे इंस्टॉलमेंट्स वगैरह, लोन की पेमेंट्स, ठीक है। और फिर पांचवें नंबर का अगर आपने ना पढ़ा हो तो पहले, क्योंकि बहुत सारे बुक्स में लिखा नहीं होता ये, ये है ट्रांसफर ऑफ वैल्यू। अब एमसीक्यू कराऊंगा लेकिन पहले इसकी झलक तुम्हें देखनी बनती है भाई। अब यहां क्या इंपॉर्टेंट है, क्या बताने वाला हूं। <clears throat> देखो जो प्राइमरी फंक्शन ऑफ मनी है ना, वो दोनों के नाम एम से स्टार्ट है, एम एम, इन दोनों के नाम एम से स्टार्ट है। और जो सेकेंडरी फंक्शंस हैं इनके नाम एस, एस और टी, एस, एस और टी। यहां से अपने टेंथ के सब्जेक्ट याद कर लो। सेकेंडरी फंक्शन हो गया एसएसटी, सोशल स्टडीज याद आया, ये मनी के सेकेंडरी फंक्शन हो गए। प्राइमरी फंक्शन हो गए एमएम, मैथमेटिक्स होता है ना। और एक नई बात जो तुम यहां ध्यान रखोगे, जो मेजर ऑफ वैल्यू फंक्शन है मनी का, <clears throat> कौन से कलर से बताऊं इससे, मेजर ऑफ वैल्यू फंक्शन है मनी का, इसको यूनिट ऑफ अकाउंट भी बोलते हैं। बिजनेस अकाउंट बनाना इस वाले फंक्शन की हेल्प से पॉसिबल हो पाया है। इसके ऊपर एक एमसीक्यू भी होगा, तो आप इसको ध्यान में रखना। अगला आरबीआई, इंडिया का रिजर्व बैंक है। अब एनसीईआरटी का सिलेबस कवर हो रहा है cuet में भी, तो ध्यान रखना उसके अंदर बता रखा है इंग्लैंड के सेंट्रल बैंक का नाम भी, इंग्लैंड के सेंट्रल बैंक का नाम है बैंक ऑफ इंग्लैंड। अमेरिका के सेंट्रल बैंक यानी यूएसए के सेंट्रल बैंक का नाम है फेडरल रिजर्व सिस्टम। इसके फंक्शंस आपको करने होते हैं। फंक्शन के अलावा मैं आपको कुछ अमेजिंग फैक्ट्स बताता हूं इसके बारे में। देखो 1934 में हमारे देश में आया आरबीआई एक्ट, ठीक है। फिर 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई स्टैब्लिश हुआ। कोई पूछे कि आरबीआई सेटअप कब हुआ, तो 1 अप्रैल 1935 को, ठीक है। 1937 में आरबीआई का हेडक्वार्टर कलकत्ता से उठकर मुंबई चला गया। पहले कहां था? कोलकाता में था जब आरबीआई बना, और फिर कहां शिफ्ट हो गया? मुंबई में। तो अब आरबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई में है। इस क्वेश्चन का आंसर ये है। फिर 1949 में एक स्पेशल इवेंट हुआ। देखो आरबीआई जब बना था ना, तब वो प्राइवेट एंटिटी था। 1949 में सरकार ने आरबीआई को अपने अंडर कंट्रोल में कर लिया था, तो 1949 में ये गवर्नमेंट के अंडर में आ गया था। जो भी चीज गवर्नमेंट के अंडर में आती है तो बोलते हैं गवर्नमेंट ने उसका नेशनलाइजेशन कर लिया। तो यहां पर लिखा होता है नेशनलाइजेशन ऑफ आरबीआई, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, <clears throat> nationalisation of RBI. उसके अलावा आरबीआई के फंक्शन होते हैं भाई, हमारे देश के अंदर ये लगभग सारी करेंसी प्रिंट करता है, एक रुपए के नोट को छोड़कर और कॉइन्स को छोड़कर। कॉइन्स और एक रुपए का note finance ministry under government of India बनाती है, और बाकी 2 रुपए का, 5 रुपए का, 10 रुपए का, 20 रुपए का, 50 रुपए का, 100 रुपए का, 200 रुपए का, 500 रुपए का, 2000 रुपए का नोट आरबीआई ही बनाता है। मेनली चलन में यही करेंसी होती है, तो इस चीज को ध्यान रखना है। फिर ये बैंकर्स बैंक है और उनका सुपरवाइजर भी है, यानी जनरल पब्लिक से डीलिंग नहीं करता। गवर्नमेंट का बैंक भी है, एजेंट भी है, एडवाइजर भी है। Lender of the last resort है ये कमर्शियल बैंक का। लास्ट रिजॉर्ट का मतलब वो होता है एंड टाइम पे काम आने वाली चीज। जब कमर्शियल बैंक मुसीबत में फंसे हो, लिक्विडिटी क्राइसिस आ गया, कैश क्राइसिस आ गया, तो ये हेल्प कर देगा। इसकी ही कस्टडी में कंट्री का सारा गोल्ड और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व रखा होता है। इसके पास पावर है मनी सप्लाई को इंक्रीज और डिक्रीज करने की। ये कुछ इसके फंक्शन है। लेकिन जब बोर्ड की तैयारी बच्चे करते हैं तो एक फंक्शन और होता है, क्लियरिंग हाउस फंक्शन आरबीआई का, वो करते नहीं है, लेकिन cuet में आ सकता है। तो उस स्पेशल।
क्लियरिंग हाउस फंक्शन का मतलब आरबीआई ने एक ऑफिस बनाया होता है जिसको बोलते हैं क्लियरिंग हाउस। ये अलग-अलग बैंकों के चेक्स की सेटलमेंट यहां पर करता है, बस इतना समझ लो। चेक के थ्रू जो पेमेंट होती है ना वो क्लियरिंग हाउस करता है, तो आरबीआई का क्लियरिंग हाउस होता है, तो इसको ध्यान रखना, ये फंक्शन आरबीआई प्ले करता है। तो मोटे-मोटे तौर पर ये चीजें ध्यान रखनी है, क्योंकि हमारा मेन फोकस तो एमसीक्यू पे होगा। जब आपको एमसीक्यू कराऊंगा तो बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स और रिवील हो जाएंगे। अगला क्रेडिट क्रिएशन, बाबू इसको यहां पर प्यार से मनी क्रिएशन भी बोल रहे हैं, भूलना ही नहीं है इसको भी। और ये मनी मल्टीप्लायर के फॉर्मूले के बिना आप समझ ही नहीं सकते। इसको डिपॉजिट क्रिएशन भी बोल दो, कोई दिक्कत नहीं है। पेपर में क्वेश्चन आ जाएगा टोटल क्रेडिट क्रिएशन कैलकुलेट करो, क्योंकि यहां पर एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, आपसे टेबल तो पूछने नहीं वाला, बना के दिखाओ, तो कैसा क्वेश्चन आएगा वो देख लो। ये होता है one upon L R R multiplied by initial deposit. अब यहां से ट्रिक देखना क्या है, अब तुम्हें बहुत सारी बुक के अंदर जो कंफ्यूजन होते हैं ना वो दूर कर दूंगा। काफी सारी बुक में इस इनिशियल डिपॉजिट को राज्य प्राइमरी डिपॉजिट लिखा होता है, तो डरने वाली तो बात ही नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, समझ गए तुम। और ये one upon L R R को काफी सारी बुक में वन अपॉन सी आर आर लिखा है, मैंने देखा है, वो गलत लिखा है, ध्यान रखना। और ये जो फॉर्मूला है one upon L R R, ये मनी मल्टीप्लायर का फॉर्मूला हो गया, तो यहां से आपको एक मनी मल्टीप्लायर का फॉर्मूला भी पता लगता है, समझे। अब मेरी बात समझो, इस पूरे फॉर्मूले के अंदर आपको एक क्रेडिट क्रिएशन, दूसरा एलआरआर, तीसरा इनिशियल डिपॉजिट, तीन आइटम गिवन है। पेपर में आपको कोई भी दो आइटम देगा और तीसरे आइटम की वैल्यू पूछेगा, जैसे कि एलआरआर और इनिशियल डिपॉजिट की वैल्यू दे दी, आपसे ये पूछ लेगा, या कभी-कभी इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू दे देता है और पूछता है इनिशियल डिपॉजिट कितने हैं, तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। और एक क्वेश्चन यहां से ये बन सकता है, बताओ एलआरआर की वैल्यू बढ़ गई तो क्रेडिट क्रिएशन पे क्या फर्क पड़ेगा। पहले ही बता देता हूं, एलआरआर और क्रेडिट क्रिएशन का नेगेटिव रिलेशन होता है, ये कम हो जाएगी। एलआरआर क्या सारी रेशो का जितनी भी है, अभी बताऊंगा उसके बारे में एक बात। अब आ जाओ जी मोटे मोटे तौर पर जितनी भी सारी बात बता रहा हूं, चाहे सीआरआर है, चाहे एसएलआर है, चाहे एलआरआर है, चाहे रेपो रेट है, चाहे रिवर्स रेपो रेट है, चाहे बैंक रेट है, चाहे मार्जिन रिक्वायरमेंट है, समझ रहे हो। ये स्टार्टिंग के तो सारे के सारे मार्जिन रिक्वायरमेंट को छोड़ के जितने ही बताए हैं मैंने, ये क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स है मनी सप्लाई के। Margin requirement, moral suasion, deficit financing और सेलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल, वो क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट होते हैं। क्वांटिटेटिव में ये सब है और एक मार्जिन, एक ओपन मार्केट ऑपरेशन भी होता है जो मैंने लिखा नहीं। खैर मेरा पर्पस ये नहीं था बताना, मेरा पर्पस ये था आपको यहां पर सिखाना कि इनमें से किसी भी रेशियो को आप कम कर दो, उसकी वजह से देश में मनी सप्लाई बढ़ जाती है। मनी सप्लाई बढ़ जाती है, या आप ये भी बोल सकते हो कि क्रेडिट क्रिएशन बढ़ जाती है।
और अगर इसको इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट वाले चैप्टर से रिलेट करोगे तो देश में मनी का फ्लो बढ़ा है तो लोगों का खर्चा, एग्रीगेट डिमांड भी बढ़ जाएगी। खैर इधर आना नहीं है। और एग्रीगेट डिमांड बढ़ेगी तो नेशनल इनकम वाले चैप्टर से रिलेट करोगे तो नेशनल इनकम भी बढ़ जाएगी। कोई कितना ही पूछेगा तुमसे, देख लो सबका सेम फॉर्मूला है। किसी को भी कम कर दोगे ये सब बढ़ने लगेगा, और किसी को भी बढ़ा दोगे तो ये सब कम होने लगेंगे। इस बात को ध्यान रखना बस। और एक खास बात बताऊं, क्रेडिट क्रिएशन का काम सिर्फ कमर्शियल बैंक करते हैं, कोई दूसरा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट नहीं करता। ना तो एलआईसी करता, ना कोई फॉरेन एक्सचेंज की कंपनी करती, ना आरबीआई करता। तो एक देश में, यानी बेसिकली हमारे देश में मनी सप्लाई को बदलने के लिए आरबीआई के पास बहुत बड़ी पावर है, और क्रेडिट क्रिएशन के थ्रू कमर्शियल बैंक भी मनी सप्लाई को बदल सकता है। तो दो main source of money supply है हमारे देश में, आरबीआई और कमर्शियल बैंक। इस बात को मत भूलना। आपके टॉप 20 एमसीक्यू स्टार्ट हो चुके हैं। पहला क्वेश्चन, पेन का कलर थोड़ा पतला कर लें, आ गया जी। Who will act as the banker to the government of India? हमारी सरकार का बैंकर कौन है? ज्यादातर बच्चे, अब ऑप्शन देख लो, एसबीआई, नाबार्ड, आईसीआईसीआई, आरबीआई। ज्यादातर बच्चे बोल देंगे एसबीआई है। अरे एसबीआई सरकारी उपक्रम है, पीएसयू है, सरकार का बैंक होगा, लेकिन सरकार का अकाउंट होता है आरबीआई के पास। तो ये फोर्थ इसका आंसर है। इसके अलावा अब देख लो, नाबार्ड की स्टैब्लिशमेंट 1982 में हुई थी, ये आपको जानना जरूरी है। एसबीआई बना था 1955 में, लेकिन आपको जानना जरूरी नहीं है। आईसीआईसीआई इकोनॉमिक रिफॉर्म्स 1991 के बाद बना था, तो शायद ये 94 में बना था, ये भी आपको जानना जरूरी नहीं है। आगे बढ़ते हैं जी। Question number 2, money is what money does, who said this? एक लाइन थी, मनी वो है जो मनी करती है, ठीक है। तो ये लाइन किसने कही थी? हार्टले विदर्स, हार्टे, प्रोफेसर थॉमस या कीन्स? अब जिस बच्चे को इसका आंसर नहीं आएगा ना, वो तुक्का मार के कीन्स लिख के आएगा, क्योंकि बार बार कीन्स पढ़ा है ना इस चैप्टर में, लेकिन इसका आंसर ये नहीं है। आप देखो येलो कलर से बताता हूं, हार्टले विदर्स है, ऑप्शन ए के साथ जाएंगे दोस्तों। यहां बच्चा गलती कर देता है, 50 में से 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे होंगे, जिस क्वेश्चन पे कॉन्फिडेंस नहीं है उसको छोड़ने की कोशिश करना, और लेकिन इतना टाइम भी नहीं मिलेगा कि तुम डिसीजन ले पाओ, क्योंकि 45 मिनट्स में 40 क्वेश्चन करने होंगे। आगे तो the major objective of monetary policy is are, यानी कुछ ऑब्जेक्टिव्स दिए हुए हैं। मॉनेटरी पॉलिसी जो बनाती है हमारे देश के अंदर आरबीआई, उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? तो लिखा है increase in output and employment, या stability in the foreign exchange rate, या प्राइस स्टेबिलिटी, या ऑल ऑफ these. मैं इस मुश्किल क्वेश्चन को एक्सपेक्ट करूंगा कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन तो तुमसे ही मांगता हूं मैं। और दूसरी बात, आप अगर ये पूरी वीडियो देख रहे हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि आपने 20 में से कितने क्वेश्चन ठीक किए हैं, एक्सक्लूडिंग this.
ठीक है, इसको हटा देना, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, एक चीज तो मैं आपको बता दूं, प्राइस स्टेबिलिटी तो ऑब्जेक्टिव होता ही होता है, बाकी तुम्हें कैच करके बताना है, तुम्हारी भी जिम्मेदारी। ओके, अगर तुम्हें लगता है कि सर ये कंफ्यूजन है आपसे नहीं हो रहा है तो इंस्टाग्राम पे आ जाओ लव कौशिक के नाम से मेरे पास, और इसके अलावा कोई भी आपका बड़ा डाउट भी है तो उसकी फोटो खींच के मुझे भेज दो, मैं आपको उसका आंसर बताऊंगा और आपके दूसरे डाउट्स भी सॉल्व करूंगा सब्जेक्ट रिलेटेड जो आप बोलोगे। आगे बढ़ते हैं जी, अगला, which of the following issue paper currency in the country. हमारे देश में पेपर करेंसी कौन इशू करता है? तो हमारे देश में कौन इशू करता है, ऑप्शन देख लो, commercial bank, central bank, world bank, industrial bank. World bank का तो कोई लेना देना नहीं है, कमर्शियल बैंक इश्यू नहीं करता। सेकंड वाला ठीक है, सेंट्रल बैंक यानी आरबीआई हमारे देश में ये करेंसी इश्यू करता है। आगे बढ़ते हैं जी, क्या बोल रहा है, which is not a quantitative method of credit control. Credit control छोड़ो, मॉनेटरी पॉलिसी का ही मान लो, क्रेडिट कंट्रोल हो, मॉनेटरी पॉलिसी हो, मनी सप्लाई हो, क्वांटिटेटिव मेथड कौन सा नहीं है? नहीं है। तो बैंक रेट है, ओपन मार्केट ऑपरेशन भी है, चेंज इन सीआरआर या सीआरआर भी है, मोरल सुएशन नहीं है। तो टू ऑप्शन के साथ जाएंगे, ये क्वालिटेटिव है। अब क्योंकि कर ही रहे हो तो देख भी लो क्वालिटेटिव में क्या-क्या आता है। एक तो मोरल सुएशन आ गया, मोरल सुएशन का मतलब आरबीआई प्रेशरफुल एडवाइस या अपील करता है कमर्शियल बैंक को मनी सप्लाई इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए। फिर मार्जिन रिक्वायरमेंट, फिर आएगा बजट, बजट नहीं, डेफिसिट फाइनेंसिंग। डेफिसिट फाइनेंसिंग का मतलब होता है सरकार बोल रही है आरबीआई को भाई पैसे छाप दे, छापता रहे पैसे। और एक बन गया आपका सेलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल। इतने सारे, शायद आपने बोर्ड की तैयारी में ये सारे ना पढ़े हो, लेकिन cuet में थोड़ा सा देखना है आपको इसको। आगे बढ़ते हैं जी। Which of the following is the function of the central bank? Central bank का कौन सा फंक्शन है, इन चारों में से आपको बताना है। मोनोपोली ऑफ नोट इश्यू, क्या करेंसी इश्यू करने की मोनोपोली है उसके पास, या बैंकर है गवर्नमेंट का, या custodian of foreign exchange reserve, क्या उसकी कस्टडी में फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व रहता है, और ऑल the above. चारों में से क्या आंसर है मैं ही बता देता हूं। ये सारे फंक्शन है सेंट्रल बैंक के। फोर्थ आंसर है। अगर आपको लगता है कि भाई जो मैं यहां पर लिख रहा हूं, जो ये क्वेश्चन है, ये आपको एज it is PDF की फॉर्म में चाहिए, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक गिवन है, वहां जाके कैच कर लो, आपको मिल जाएंगे सारे के सारे। आगे बढ़ो जी, सेवंथ नंबर पे, credit money is increased when CRR is, यानी मनी क्रिएशन या क्रेडिट मनी या मनी सप्लाई कब इंक्रीज होती है? सीआरआर में क्या करूं ऐसा, फॉल किया जाए, राइज किया जाए, या दोनों किया जाए, या कुछ नहीं किया जाए, मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए? आपको पता होना चाहिए। किसी भी रेशियो को डिक्रीज कर दो, मनी सप्लाई बढ़ जाती है।
किसी भी रेशियो को इंक्रीज कर दो मनी सप्लाई कम हो जाती है। तो क्रेडिट मनी का मतलब मनी सप्लाई से रिलेटेड ही है, क्रेडिट क्रिएशन मान लो आप इसको, क्वेश्चन वैसे ही क्रैक कर दोगे। तो सीआरआर के कम होने से मनी सप्लाई बढ़ जाती है, तो बैंक भी क्रेडिट मनी यानी मनी को उधार पे देना शुरू कर देंगे, तो कम करना सही रहेगा, ए ऑप्शन के साथ जाएँगे। अगला लिखा है which one is included in the primary function of money. अभी बताए थे मनी के प्राइमरी फंक्शन भी होते हैं और सेकेंडरी फंक्शन भी होते हैं। आप बता दो कौन सा प्राइमरी फंक्शन है, एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज, एक मेजर ऑफ वैल्यू, या दोनों ऊपर के, या स्टोर ऑफ वैल्यू। अभी बताया था ना याद करने का तरीका, M M primary function, S S T secondary function. तो यहां पर आपका वन और टू दोनों ही ठीक हैं, तो थर्ड ऑप्शन में वन और टू को इंक्लूड किया हुआ है, तो थ्री के साथ जाएँगे। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ जी। लिखा है the ratio of total deposit that a commercial bank has to keep with RBI is called. देखो इस चीज को समझो, पहले तो देख लो स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो यानी SLR, deposit ratio, deposit ratio को हम एलआरआर भी बोलते हैं, लीगल रिजर्व रेशियो, ठीक है। कैश रिजर्व रेशियो मतलब सीआरआर, और ये फिर से लिखा है लीगल रिजर्व रेशियो एलआरआर। क्या है जी? अब देखो एक बैंक के पास मान लो पब्लिक ने सबने मिलाकर टोटल डिपॉजिट सौ करोड़ करवाया है, तो बैंक इस टोटल डिपॉजिट का एक छोटा सा हिस्सा आरबीआई के पास रखवाता है, मान लो पांच करोड़ रुपया, इसको बोलते हैं जी सीआरआर। बच गए नाइंटी फाइव, पांच तो रखवा दिया आरबीआई के पास ना, कुछ पैसे अपने पास रखता है लिक्विड एसेट्स की फॉर्म में, मान लो पंद्रह रख लिए, इसको बोलते हैं एलआरआर। अब बच गए इसके पास एट्टी, ये बाकी जो पैसा बचा होता है वो लोन पे दे देता है, जैसे कि एट्टी। ये बैंक की फंक्शनिंग है भाई। और मोटे मोटे तौर पे सुनो, अगर सीआरआर और एलआरआर यानी पांच और पंद्रह इन दोनों को ऐड कर दिया ना आपने, तो जो बीस आपके पास आया है इसको बोलते हैं लीगल रिजर्व रेशियो, या फिर सिर्फ रिजर्व रेशियो या रिजर्व डिपॉजिट रेशियो। तो पूछा है ratio of total deposit that a commercial bank has to keep with RBI. Total deposit की रेशियो जो आरबीआई के पास रखनी पड़ती है उसको, तो भाई आरबीआई के पास तो वो ये रखता है सीआरआर। कहां गया सीआरआर? ये रहा सीआरआर, हमारा सी करेक्ट हो जाएगा यहां पर, ठीक है जी। पेन का कलर चेंज करेंगे और दसवें क्वेश्चन पे मूव करेंगे। बताना है आपको कि आप कितना स्कोर कर रहे हो कमेंट सेक्शन में। Which of the following is the apex bank of India? India का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? आरबीआई, एसबीआई, एसबीपी, पीएनबी। बच्चा बच्चा जानता है राजा, एसबीआई को मत बोलना, आरबीआई है एपेक्स बैंक। पूरी मॉनेटरी अथॉरिटी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का कंट्रोल आरबीआई के हाथ में रहता है। आगे बढ़ो जी।
The central bank can increase the availability of credit by, central bank availability of credit बढ़ा सकता है कैसे? चार ऑप्शन आपके पास। रेशो वाला हो ना तो कोई भी रेशो को कम कर दो तो अवेलेबिलिटी ऑफ क्रेडिट क्या, मनी सप्लाई क्या, एडी क्या, नेशनल इनकम क्या, सब बढ़ जाती है। क्या ऐसा कुछ है यहां पर? रेपो रेट रेजिंग नहीं है भाई, डिक्रीज होता तो बढ़ जाती। रेजिंग रिवर्स रेपो रेट नहीं है भाई, डिक्रीज होता तो बढ़ जाती। अब लिखा है buying government securities, selling government securities, आहा यहां चक्कर नया डाल दिया। ओपन मार्केट ऑपरेशन से क्वेश्चन है, सी और डी में से एक ठीक होगा। जब आरबीआई को अवेलेबिलिटी ऑफ क्रेडिट बढ़ाना है ना, तो आरबीआई को क्या करना चाहिए? पब्लिक को पैसा देना चाहिए। कैसे देगा? पब्लिक से खरीद लेगा गवर्नमेंट सिक्योरिटी, खरीद ली गवर्नमेंट के शेयर डिबेंचर सिक्योरिटीज, तो खरीदने के बाद पब्लिक को वो कैश दे देगा पैसा, तो मनी सप्लाई पब्लिक के पास बढ़ जाएगी ना, तो बाइंग आएगा। बाइंग का है थर्ड नंबर पे, थर्ड नंबर ठीक होगा, यही ओके है। आगे बढ़ते हैं जी, क्वेश्चन नंबर 12, मॉनेटरी पॉलिसी हमारे देश में कौन फॉर्मुलेट करता है, कौन बनाता है? Cooperative bank, commercial bank, central bank, foreign bank. बच्चा बच्चा जानता है मॉनेटरी पॉलिसी आरबीआई बनाता है और फिस्कल पॉलिसी सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है हमारे देश में। आगे बढ़ते हैं, रेपो रेट का मतलब बता दो, चार मीनिंग लिखे हुए हैं, मैं तुम्हें वैसे ही बता देता हूं। देखो आरबीआई कमर्शियल बैंक को लोन देता है, लोन देता है तो कमर्शियल बैंक से इंटरेस्ट भी लेता है। तो अगर आरबीआई ने कमर्शियल बैंक को शॉर्ट टर्म लोन दिया है ना, तो कमर्शियल बैंक ने जो इंटरेस्ट दिया आरबीआई को उसको रेपो रेट बोलते हैं। अगर आरबीआई ने कमर्शियल बैंक को लॉन्ग टर्म लोन दिया है तो उसके बदले में जो आरबीआई को इंटरेस्ट आएगा कमर्शियल बैंक के द्वारा, उसको बोलेंगे बैंक रेट। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। और बैंक रेट को डिस्काउंट रेट भी बोलते हैं, न्यूज़पेपर या गूगल करके देखोगे तो ये इसका दूसरा नाम मिलेगा, तुम्हारी बुक में शायद नहीं लिखा। रेपो रेट को रीपर्चेज रेट या रीपर्चेज एग्रीमेंट भी बोलते हैं, तो भूलना नहीं है, अगर मुझसे पढ़ रहे हो तो एक्स्ट्रा नॉलेज होनी चाहिए। तो रेपो रेट की definition, the rate at which commercial bank are willing to lend to RBI. अच्छा, इतने बड़े हो गए, ऐसा रेट जिस रेट पर कमर्शियल बैंक आरबीआई को लैंड कर देंगे, मतलब उधार दे देंगे, हैं। The rate at which RBI is willing to lend to commercial bank, यानी ऐसा इंटरेस्ट रेट जिस पर आरबीआई कमर्शियल बैंक को उधार देगा। हाँ, अगर शॉर्ट टर्म के लिए है तो रेपो रेट, लॉन्ग टर्म के लिए है तो bank rate. Short term long term कुछ नहीं लिखा। आगे exchange rate of the foreign bank गलत, growth rate of the economy गलत, ये ठीक होना चाहिए अगर यहां शॉर्ट टर्म लिखा हो तो। लेकिन ऐसे भी आपको क्वेश्चन मिलेंगे जहां थोड़ा कंफ्यूजिंग मैटर होगा, लॉन्ग टर्म भी तो नहीं लिखा, तो यही हमारा सेकंड ऑप्शन ठीक हो जाएगा। तो यार ऐसे क्वेश्चन होंगे, इसलिए ऐसे क्वेश्चन दिए हैं ताकि आपको सॉल्व करते टाइम एक बार भी डाउट ना हो, आप सीधा सॉल्व कर दो, समझे। अगले पे आते हैं, which is not quantitative method of credit control. Quantitative कौन सा नहीं है?
Bank rate, moral suasion, open market operation, change in CRR, repeated question है भाई, तो मोरल सुएशन नहीं है, यही क्वालिटेटिव है और बता भी दिए थे और कौन से हैं। अगला, which is the correct order of money evolution. Money evolution, money का विकास कैसे हुआ है, मनी के विकास के बारे में एक बात बताता हूं आपको मैं। देखो मनी कैसे आई, पहले आदि मानव होते थे, है ना, अब नोट छपते हैं। आदि मानव जब होते थे तो ट्रेड कैसे करते थे भाई, फल दिखता था तोड़ के खा जाते थे। उसके बाद जैसे जैसे समझदारी आई तो जो चीज़ हमारे यूज़ में आती थी ना, हम उसको लेकर सामने वाले को वो चीज़ देते थे जो उसको चाहिए। जैसे कि इंडिया के अंदर ना मेटल्स का बहुत ट्रेड चलता था, मेटल दे दो, लक्कड़ दे दो, लोहा दे दो, ऐसी छोटी मोटी चीज़ें दे दो जिससे बंदा मकान बना ले, तो उसके बदले में अनाज देने के लिए रेडी था। अफ्रीका जैसी कंट्रीज के अंदर एनिमल स्किन दे दो, वो कपड़ों के तौर पर यूज़ करते थे एनिमल स्किन को, तो उसके बदले में वो ट्रेड करने के लिए रेडी थे। मैंने देखा साउथ अमेरिकन कंट्रीज के अंदर वहाँ पर यार, आ, नशे की चीज़ें बहुत बिकती थी, तो ड्रग्स के बदले में लोग सामान देने के लिए तैयार थे। तो ऐसे ही ये चलता रहा। तो पहले कमोडिटी के बदले कमोडिटी देकर सामान खरीद लेते थे, फिर मेटल आया, गोल्ड सिल्वर वगैरह आए, फिर कॉइन्स आए, फिर क्रेडिट कार्ड भी आ रहे हैं आजकल तो, है ना, ऐसे एवोल्यूशन हुई। तो आपको देखना क्या हुआ है, पहले कमोडिटी मनी आई, फिर पेपर मनी, फिर मेटल मनी। मेटल मनी पहले आई ना, नोट बाद में आए, कॉइन पहले आए थे, गलत हो गया है। कमोडिटी मनी, मेटल मनी मतलब कॉइन, पेपर मनी मतलब नोट, और क्रेडिट मनी मतलब क्रेडिट कार्ड वगैरह मान लो। Credit money, metal money, paper money, ठीक तो ये भी है, नन ऑफ the above. देखो दोनों ठीक है, लेकिन क्रेडिट मनी इसमें नहीं लिखा, ये ज्यादा सही है तो सेकंड के साथ जाएंगे, समझे। आगे चलते हैं। Which of the following is the narrow measure of the money supply. हमारे देश में मनी सप्लाई को कैलकुलेट करने के चार तरीके होते हैं, M one, M two, M three, M four. आपके कोर्स में होता है सिर्फ एम वन, तो और एम वन ही नैरो मेथड है, इसको ही बोलते हैं narrow measure of money supply है, तो थर्ड के साथ ही जाएंगे। अगले क्वेश्चन पे आ जाएंगे जी, न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन है, जैसे बताया था। लिखा है what would be the total money creation in the economy. Total money creation कितना होगा? Initial fresh deposit with banks पचास हजार दिए हुए हैं, एल आर आर बीस परसेंट दिया हुआ है, तो कैसे निकालते हैं इसको? One upon L R R multiplied by initial fresh deposit या प्राइमरी डिपॉजिट, इनिशियल डिपॉजिट कर दो, कोई बात नहीं। चलो जी निकालो, one upon L R R, L R R की वैल्यू दी हुई है twenty percent multiplied by initial deposit पचास हजार है, ट्वेंटी परसेंट की जगह लिखो आप, अ, जीरो पॉइंट टू और यहां हो जाएगा पचास हजार, मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर भाई ढाई लाख आएगा, दो लाख पचास हजार। देखो ऑप्शन कहाँ है, ए पे ये दो लाख पचास हजार, बाकी कुछ पढ़ने की जरूरत ही नहीं है।
ऐसे सॉल्व होता है ये। अगला, 14 big scheduled commercial bank in India were nationalised in the year. एक ईयर दिया हुआ है, हमारे देश की सरकार ने 14 कमर्शियल बैंक्स को अपने कंट्रोल में ले लिया था। कौन से ईयर में? ईयर था 1969। तो यार ये थर्ड ठीक है, इसके साथ जाना, सीधे बता रहा हूं। यहां नेशनलाइजेशन ऑफ आरबीआई हुआ था, तो थर्ड के साथ जाएंगे, ओके हो गया। अगला क्या दिया हुआ है? Measuring the value of goods and services refers to which of the following functions of money. Goods and service की वैल्यू को मेजर करना मतलब तोलना, नापना, कैलकुलेट करना, मनी का कौन सा फंक्शन ऐसा करता है? ऑप्शन देख लो, ऑरेंज कलर से दिखाऊंगा। पहला यूनिट ऑफ अकाउंट, दूसरा स्टोर ऑफ वैल्यू, तीसरा स्टैंडर्ड ऑफ डेफर्ड पेमेंट, चौथा medium of exchange. Medium of exchange तो बोलता है कि ट्रांजैक्शन इजी हो जाएगी, खरीदने और बेचने के बीच में मनी आएगी। डेफर्ड पेमेंट वाला बोलता है कि रुकी हुई पेमेंट्स जैसे कि लोन, इंस्टॉलमेंट्स वगैरह हम आसानी से कर सकते हैं। स्टोर ऑफ वैल्यू बोल सकता है कि मनी को होल्ड करके रख सकते हैं, है ना। यूनिट ऑफ अकाउंट को बोलते हैं भाई, इसका दूसरा नाम ही है मेजर ऑफ वैल्यू। तो ए वाला ठीक है, इसके साथ जाएंगे। अपने एमसीक्यू स्ट्रॉन्ग कर लो। लास्ट क्वेश्चन है भाई, dash is the main source of money supply in an economy. हमारे देश में या किसी भी इकोनॉमी के अंदर main source of money supply कौन होता है? सेंट्रल बैंक होता है, कमर्शियल बैंक होता है, गवर्नमेंट होता है, या बोथ वन एंड टू होते हैं। अब बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन को देख के सेंट्रल बैंक को ओके कर देंगे, ध्यान रखना सेंट्रल बैंक मनी सप्लाई को बदल देता है, लेकिन मनी सप्लाई को कमर्शियल बैंक भी बदल सकता है क्रेडिट क्रिएशन के थ्रू। तो दोनों इसके ठीक हैं, ए बी और बी बी, तो बनेगा आंसर हमारा फोर, उसमें ए और बी दोनों में। तो दोस्तों ये टॉप ट्वेंटी की सीरीज में मैंने आपको मनी एंड बैंकिंग के एमसीक्यूज कराए। उम्मीद करता हूं अपनी दिक्कत, डाउट, परेशानी आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।